नमस्कार, आप देख रहे हैं aankhen news24 और आपके साथ मैं हूं शिवानी। देश भर में कोरोना की रफ्तार तेज हो गई है। ऐसे में बिहार में लगातार बढ़ते कोरोना मरीजों के मामले ने बिहार सरकार को भी चिंता में डाल दिया है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बढ़ते कोरोना मामले को लेकर उच्च स्तरीय बैठक की, जिसमें उन्होंने कहा कि सरकार हर स्तर पर मुस्तैद है और जो भी लोग बाहर से आ रहे हैं उनकी कोरोना जांच की जा रही है।
और जो लोग भी बाहर हैं और कई जगहों पर तो जानते हैं कि वहाँ पर कोरोना बढ़ रहा है, तो बहुत लोग यहाँ के जो वहाँ गए हुए हैं या रहते हैं उसमें से बहुत लोगों की स्वाभाविक इच्छा होती है लौट करके आने की, तो वैसे लोग भी आ रहे हैं, तो उनके लिए भी क्या क्या करना होगा और क्या क्या सुविधा देनी होगी, ये सब के लिए बातचीत हो गई है, पूरी तैयारी हो रही है।
महाराष्ट्र से आने वाली ट्रेन पर विशेष नजर रहेगी।
और अब तो जो महाराष्ट्र से जो ट्रेन आ रहा है उसके लिए तो एक एक जगह पर हर लोगों का टेस्ट वहीं पर रेलवे स्टेशन पर ही उन लोगों के टेस्ट का इंतजाम किया गया ताकि टेस्ट हो जाए और जो पॉजिटिव रहेंगे उनको उचित जगह पर सेंटर पर भेजा जाएगा और बाकी जो लोग हैं उनको घर जाने के लिए जो भी सुविधा देनी है हम लोग वो करने का ये सिलसिला शुरू हो गया है।
इसके साथ ही उन्होंने स्कूल को एक सप्ताह और बंद रखने को कहा है। सभी सरकारी कर्मचारी 35% और प्राइवेट संस्था में 33% उपस्थिति होगी। सिनेमा हॉल की क्षमता का 50% ही उपयोग होगा। रेस्टोरेंट अपनी क्षमता का 25% इस्तेमाल कर सकेंगे। सभी घोषणाएं 30 अप्रैल तक लागू रहेंगे। सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि अभी लॉकडाउन पर विचार नहीं हुआ है। नाइट कर्फ्यू पर भी अभी कोई विचार नहीं है।
अभी लॉकडाउन की तो बात हो ही नहीं रही है, लेकिन नाइट कर्फ्यू वाला अभी हम लोगों ने नहीं सोचा, उस पर चर्चा किया है, लेकिन लगा है कि अभी हम लोग आगे कुछ और दिन देख लें और देख लेंगे और ऐसा लगेगा कि और तेज़ी से बढ़ रहा है तब उस पर विचार करेंगे। अभी यही किया है कि भाई जो दुकान चलता है, सब्जी वब्जी में जितनी भीड़ रहती है कई तरह का है, उसके बारे में किया गया कि 7 बजे तक शाम तक अभी रहने दीजिए और उसके बाद सुबह से जितने बजे से करें लोग, तो एक अभी किया गया है। लेकिन अभी अगले 3-4 दिन में और सब चीज़ को देखने के बाद फिर बैठ करके आगे का निर्णय लिया।
aankhen news24 आप सभी से अपील करता है कि सरकार द्वारा दिए गए गाइडलाइंस का पालन करें, मास्क पहनें, सैनिटाइजर का प्रयोग करें और 2 गज की दूरी बनाए रखें। फिलहाल इस खबर में इतना ही। दिन भर की तमाम खबरों के लिए देखते रहें aankhen news24 और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द कर लें। धन्यवाद।